और आक्सिदेशन इस्ट्रेस के कारद आपके बाल पसफेद होते हैं। और इस आउस्था का नाम है, जब आपके शरीर में फ्री रेडिकल्स ज्यादा हो और एंटी ऑफिडेंट क़म हो ठीक है। फ्री रेडिकल्स व्री में दो तरीके से फ्रोडूस होता हैं। एक है इंडोजेनस और दूसरा है एक्जोजेनस इंडोजेनस यानि जब सरीर खुद प्रोड्यूस करें तो वह होता है इंडोजेनस ठीक है एक्जोजेनस यानि जब बाहरी कारण से सरीर में फ्री रेडिकल्स आजा ठीक है यह तब होता है, जब आप ज्यादा smoking करते हो, या alcohol ज्यादा लेते हो, या drugs करते हो, drugs या नी जब ज्यादा दबाई लेते हो, आप जब pollution में जाते हो, तब यह free radical आपके शरीर में आजाता है, जब ज्यादा बग तक sunlight में बेड़ते हो, तब इसकी ultraviolet rage के कारण आपके सरीर मे यह फ्री रेडिकल्स आ जाता है तो अगर यह बाहर इक्जोजयर्ड फ्री रेडिकल्स पर स्थिल्स Сам आपको पारश्य क्या ओस्ट से आपको पूजना है इंपैमिंस्स प्रिस早नज़त historie ृय ऐप जिसने आपके आपके सरीर में फ्री राडिकल्ज़ फ्रोडिस होता है उससे आपको बहुत ज्यादा हानी बॉय सवता है ठीके तो अ के आपके आपको चुछेटीर्ण एक्डोजेनिस फ्री रैडिकल की कारण हुआ था तो आप वो ऑक्षिदेटिव इस्ट्रेस मैनेज़ड होगा और आपका बाल सफेद होने से रूप जाएगा और जो बाल सफेद थे वो भी आप काले होना शुरूचर देंगे ठीके और अगर आपको इंडोजेनिस फ्री रै इपैस करें ठीके पर जब एंटियों कम हो जाएगा सरीर में तो यह फ्री रैडिकल और ज्यादा कुम्म्होरा argentet ओने लगे यह आपको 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 यह करना होगा की आपको यह एंटियो कहिदेंके सप्लीमेंंस बेंस लेने होंगे या आप लोगों को एंटियों चुट फूड खाना होगा ठीक है एंटी ऑक्सिदेंट रिच फूड है कमेटो पालक गार्लिक इस्ट्रावेरीज ब्रोक्ली स्वीच पोटाटो ग्रेप एप्पर इंलामीर्ज ग्रीन टी ब्लीवेरीज जो भी आपके लिए एवाइलेबल होना वह आप अगर खाओगे तो आपके स इस्ट्रेस है वह घटेगा तो जो आपका बाल सफेद हो रहा था अब वह बाल सफेद होना बंध होगा और जो बाल सफेद हुआ था वह भी आप काले होना शूरू कर देंगे धीरे धीरे ठीक है